Students, welcome to my channel mathematics studies. आज हम special function and integral transformation की बुक की पावर सीरीज चैप्टर की Exercise 1.8 को करेंगे। क्या है 1.8 के अंदर हमारे दो टाइप के कंसेप्ट हैं। एक तो अगर मैं पॉइंट पुट करूँ और ऑर्डिनरी पॉइंट आ जाए, एंड एक बार मैं अगर पॉइंट को पुट करूँ वो ज़ीरो वन टू थ्री कुछ भी हो सकता है, बट हमारी इस जो ये क्लासेस हैं इनके अंदर ज़ीरो पॉइंट ही होता है, तो इस वजह से मैंने ज़ीरो लिख दिया। अगर मैं पॉइंट को पुट करूँ ऑर्डिनरी पॉइंट आ जाए तो क्या होगा, एंड पॉइंट को पुट करूँ रेगुलर सिंगुलर आ जाए तो क्या होगा। देखो अगर ऑर्डिनरी पॉइंट आ गया तो आपको Exercise 1.4 का पूरा कंसेप्ट लगाना है, जो मैं वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। आपको इसी जो ये चैप्टर है इसी की प्लेलिस्ट में आपको देखना है, बस Exercise 1.4 एंड वहाँ आपको मिल जाएगा। तो अगर ऑर्डिनरी पॉइंट आ गया तो आपको वो वाला कंसेप्ट लगाना है। अब बात हुई अगर सिंग-, रेगुलर सिंगुलर पॉइंट आ गया तो क्या करना है। रेगुलर सिंगुलर पॉइंट आ जाए तो हमें पता है जो हमारा y होता है वो क्या होता है, summation r is equal to zero to infinity A R x की पावर एम प्लस आर। अगर d y by d x कैसे निकालेंगे, इसका एक बार डेरिवेटिव करके, summation r is equal to zero to infinity A R as it is, x की पावर एम प्लस आर का डेरिवेटिव करो, एम प्लस आर एक्स की power m plus r minus one, and double derivative कैसे निकालेंगे, summation r is equal to zero to infinity m plus r power आ गया m plus r minus one A R x की power m plus r minus two. अब जब हम क्वेश्चन के अंदर ये वाली वैल्यूज़ को पुट कर लेंगे, अब ये वाला कंसेप्ट तो हमारा 1.5 में भी था, 6 में भी था, 7 में भी था, लेकिन इसमें क्या अलग है। देखो जब हम ये वाली वैल्यूज़ को इस इक्वेशन के अंदर पुट कर देंगे जो हमारे क्वेश्चन की इक्वेशन है, तो तब हमारा जो m आएगा ना वो अनइक्वल आएगा, और जो उनका डिफरेंस होगा ना एक इंटीजर होगा। अनइक्वल फॉर एग्जांपल जैसे 2 3 आ गया, 4 5 आ गया m की वैल्यूज़, तो उनका डिफरेंस देखो जैसे 4 माइनस फाइव क्या हो गया मेरा माइनस वन, या फिर 5 माइनस फोर कर दूँ तो मेरा क्या हो गया 1, तो उनका डिफरेंस भी इंटीजर आ गया। तो तब मैं m की वैल्यू लूँगी ना इसके अंदर, तो वो क्या आएगी अनइक्वल या फिर डिस्टिंक्ट, मतलब अलग अलग, या फिर जब हम उनका डिफरेंस करें तो वो इंटीजर आ जाए। तो इसके अंदर m की ऐसी वैल्यूज़ आएंगी, और इनमें से जो ये दो वैल्यूज़ होंगी ना, एक वैल्यू ऐसी होगी जो हमारी, हम, हमारी जो इक्वेशन है उसके अंदर पुट करेंगे और वो हमा-, हमें इनडिटर्मिनेट फॉर्म दे देगी। तो हम क्या करेंगे, अगर इनडिटर्मिनेट फॉर्म दे दी तो हम जो हमारा जिस पॉइंट की वजह से इनडिटर्मिनेट फॉर्म आई ना, तो उसी पॉइंट के अंदर उसी पॉइंट की फॉर्म में पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये था हमारा थोड़ा सा इसका बेसिक कि जो m के वैल्यूज़ आएंगी वो अनइक्वल आएंगी और उनका डिफरेंस होगा इंटीजर।
और दोनों वैल्यूज़ में से एक वैल्यू को अगर हम इक्वेशन के अंदर, हमारे सॉल्यूशन के अंदर अगर पुट करेंगे तो वो हम, हमारे सॉल्यूशन को में एक वैल्यू इनडेटर्मिनेंट बना देगा। तो जो वैल्यू हमारी इनडेटर्मिनेंट बनाएगी ना, उसी की फॉर्म में हम हमारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। एंड फर्दर आपको बिल्कुल जैसे मैं एक एग्जांपल करवाऊंगी आपको, उसमें बिल्कुल आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि कैसे इनडेटर्मिनेंट फॉर्म बनेगी, कैसे हम उसका यूज़ करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन, हाँ जी, ये है हमारा क्वेश्चन Exercise 1.8 का। इसके एग्जाम्पल्स में ऑर्डिनरी पॉइंट के ही क्वेश्चंस थे, इस वजह से मैंने आपका एक्सरसाइज से क्वेश्चन उठाया है। देखिए, एंड ये काफ़ी बार एग्जाम में भी आया हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल अच्छे से देखिए, पूरे पूरे चांस है आपके पेपर में भी आने के। तो देखिए question, x square d square y upon d x square minus x d y by d x minus this into y is equal to zero. तो हमें क्या करना है, इस इक्वेशन को करना है सॉल्व। तो देखो सबसे पहले तो हम यही चेक करेंगे कि पॉइंट कैसा है हमारा, ऑर्डिनरी है, रेगुलर सिंगुलर है, इरेगुलर सिंगुलर है। तो देखो उसके लिए मुझे क्या करना होता है, d square y upon d x square के कोफिशिएंट को वन बनाना होता है। तो पूरी इक्वेशन को मैं एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दूंगी। तो इधर ये हो गया minus one by x d y by d x minus इधर x square upon x square one plus five upon four x square into y is equal to zero, ये आ गया मेरा। अब जो d y by d x के साथ होता है वो तो मेरा पी एक्स होता है, एंड जो वाई के साथ होता है वो मेरा क्यू एक्स होता है। तो पी एक्स की वैल्यू आ गई minus one upon x and Q x की वैल्यू आ गई minus one minus one plus five upon four x square. अब मैं क्या करूँगी, x is equal to zero put करके देखूँगी। तो इधर पुट किया तो माइनस इन्फिनिटी आ गया, एंड इधर पुट किया तो भी हमारा क्या आ गया, माइनस इन्फिनिटी। देखो क्योंकि something upon zero infinity and one plus infinity infinity and minus बाहर है तो माइनस इन्फिनिटी। और अगर हमारा ऐसे इन्फिनिटी आ जाता है तो वो हमारा पॉइंट कैसा हो जाता है, सिंगुलर पॉइंट। अब सिंगुलर में हम देखेंगे कि वो रेगुलर सिंगुलर है या इरेगुलर सिंगुलर है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, x minus zero into p x, x into p x की वैल्यू पुट कर दी ये वाली, तो माइनस वन आ गया, एंड एक्स माइनस ज़ीरो का स्क्वायर मतलब x square into q x किया तो मेरा आ गया ये। इसके अंदर मल्टीप्लाई करूँगी तो मैं क्या आएगा, minus x square and minus five by four. अब देखो, अब मुझे चेक करना है x is equal to zero पे, ये तो है ही माइनस वन, मतलब एक फाइनाइट टर्म। जब मैं इसके अंदर ज़ीरो पुट करूँगी तो मेरा माइनस फाइव बाई फोर आएगा, ये भी फाइनाइट है, इसका मतलब दोनों फाइनाइट हो गई, तो ये पॉइंट मेरा कैसा हो गया, रेगुलर सिंगुलर पॉइंट। और तब मेरा पॉइंट रेगुलर सिंगुलर हो जाता है तो मैं y क्या लेती हूँ ये, d y by d x क्या लेती हूँ ये, and d square y upon d x कर लेती हूँ ये। अभी मैंने आपको बेसिक के अंदर बताया था, ये हम पॉइंट्स लेंगे जब हमारा रेगुलर सिंगुलर पॉइंट आ जाएगा। ये पॉइंट्स अब मेरे आ गए। अब जो ये वैल्यूज़ हैं वो मुझे कहाँ पुट करनी है, इक्वेशन नंबर वन के अंदर, जो हमारा क्वेश्चन होता है उसके अंदर। तब मैं ये पुट करूँगी तो देखो क्या होगा, x square D square y upon d x square की वैल्यू पुट कर दी, minus x d y by d x की वैल्यू पुट कर दी, minus x square upon five by plus five by four and y की वैल्यू पुट कर दी। पुट करने के बाद फिर मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि अगर इसके कोफिशिएंट हैं तो उनके अंदर मल्टीप्लाई कर दो, एंड कोफिशिएंट्स तो हैं हमारे, तो इनके मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाली term as it is and x की पावर क्या बन जाएगी, एम प्लस आर, क्योंकि बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएंगे, यहाँ एम प्लस आर बन गया। यहाँ भी एक्स है, एक्स की power m plus r minus one है तो क्या बन जाएगा, एम प्लस आर, ये वाली टर्म बन गई। एक्स स्क्वायर है तो यहाँ क्या हो जाएगा, m plus r plus two minus, देखो इधर भी माइनस आ जाएगा एंड इधर भी, क्योंकि बाहर माइनस है ना ब्रेसिस के, तो इस वजह से summation r is equal to zero to infinity five by four a r x की पावर एम प्लस आर। अब क्या होता है, हमें क्वेश्चन किसकी फॉर्म में बनाना होता है, एम प्लस आर की फॉर्म में। ये भी एम प्लस आर के फॉर्म में, ये भी है, ये भी है, बट ये नहीं है, तो हम क्या करेंगे, आर प्लस टू की जगह के पुट कर देंगे। First one two three third term के अंदर आर प्लस टू की जगह के पुट कर देंगे। Put r plus two is equal to k in third term, तो आर की वैल्यू किसके इक्वल आ गई मेरी, के माइनस टू के इक्वल। अब देखो अगर मेरा आर ज़ीरो है, अगर मेरा आर ज़ीरो है तो के टू आ गया। कैसे आया, ज़ीरो पुट कर दो आर की जगह, के माइनस टू, इसको इधर लेके आएंगे, two is equal to k, तो के की वैल्यू मेरी क्या आ गई, टू आ गई। अब क्या है, जो मेरी थर्ड टर्म थी वो क्या बन गई, k is equal to two है ना, जैसे r is equal to zero to infinity था तो ये कहाँ से स्टार्ट हो जाएगा मेरा, k is equal to two to infinity and r की जगह भी हम के के फॉर्म में टर्म्स को पुट कर देंगे एंड इसकी जगह भी के के फॉर्म में टर्म्स को पुट कर देंगे। तब मैंने ये के की फॉर्म में टर्म्स को पुट कर दिया तो मेरा क्या बन गया, ये बन गया। उसके बाद मुझे क्या करना होता है, के की जगह आर रिप्लेस करना होता है एंड ये वाली इक्वेशन बन गई। और अब इस जो ये हम मेरी टर्म बन गई ना, इसको मैं इसकी जगह पुट कर दूंगी एंड मेरी जो सेकंड इक्वेशन है वो क्या बन जाएगी, ये। अब मेरी सेकंड इक्वेशन ये बन गई। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है हमारा कि हम जो सबसे बड़ा समेशन है ना, सारे समेशन को उतने तक शिफ्ट करते हैं। मतलब इसके अंदर भी मुझे ज़ीरो वन पुट करना है, इसके अंदर भी, इसके अंदर भी, तो पुट करो। जब मैंने इसके अंदर ज़ीरो पुट किया तो क्या आया, एम प्लस ज़ीरो मतलब m into m minus one a naught x की पावर एम, ये आ गया। अगर मैं इसके अंदर वन पुट करूँ तो क्या आएगा, m plus one into m, one से वन कैंसिल हो गया ना, तो zero, m plus one into m a one x की पावर एम प्लस वन। अब इसके अंदर ज़ीरो पुट करूँ तो क्या आएगा, एम ए ज़ीरो एक्स की पावर एम, इसके अंदर वन पुट करूँ तो आएगा m plus one a one x की पावर एम प्लस वन, इधर एम प्लस वन आएगा।
एंड इसके अंदर तो पुट करना ही नहीं है, इसके अंदर ज़ीरो पुट करूँ तो क्या आएगा five by four A R x की पावर एम, इसके अंदर वन पुट करूँ तो क्या आएगा five by four A one x की power m plus one. And सारे के सारे जो ये वाला समेशन था वो भी टू से स्टार्ट होगा, ये वाला भी टू से, ये वाला भी, सारे समेशन मैंने कर दिए टू से स्टार्ट। अब मैंने नेक्स्ट स्टेप क्या किया कि जो सारे एक्स की एम के कोफिशिएंट्स वाली टर्म्स थी वो इकट्ठी कर दी, मतलब ये वाली, ये वाली एंड ये वाली। देखो क्या हो गया, m into m minus one a naught, ये भी एक्स की टर्म है माइनस एम, ये भी एक्स वाली टर्म ही है मेरी, तो क्या आ गया five by four a naught and x की एम एंड एक्स की पावर एम प्लस वन को इकट्ठा कर दी, ये वाली टर्म, ये वाली टर्म एंड ये वाली टर्म। तो क्या हो गया m plus one a one minus m plus one a one minus five by four a one and x की पावर एम प्लस वन, ये कॉमन ले लिया। अब जो मेरी समेशन वाली टर्म थी वो क्या थी, देखो इसमें भी सारी टर्म में summation r is equal to two to infinity है, तो वो मैंने बाहर कॉमन ले लिया एंड सारी टर्म एक्स की पावर एम प्लस are है तो वो भी मैंने बाहर कॉमन ले लिया। और जो ये सारी टर्म थी m plus r into m plus r minus one a r ये लिख दिया इधर, minus m plus r a r लिख दिया, minus a r minus two लिख दिया and minus five by four a r ये लिख दिया। अब क्या करना है, मुझे कोफिशिएंट्स को कंपेयर करना है, इस वाले टर्म को ज़ीरो के इक्वल इक्वेट करना है, इस वाले टर्म को ज़ीरो से इक्वेट करना है एंड इस वाले टर्म को। तो कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे पहले हम एक्स की एम के कोफिशिएंट को एंड एक्स की पावर एम प्लस वन के कोफिशिएंट को। तो एक्स की एम के कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे तो इक्वल टू ज़ीरो कर देंगे एंड एक्स की एम प्लस वन के कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे तो भी इक्वल टू ज़ीरो कर देंगे। अब देखो तब मैंने एक्स की एम के कोफिशिएंट्स को कंपेयर किया तो मेरी टर्म ये आ गई into a naught is equal to zero. देखो जो ए नोट था वो उधर जाके ज़ीरो हो गया तो मेरी इक्वेशन बच गई ये, तो m square minus m minus m minus five by four is equal to zero and m square minus m minus m minus two m minus five by four is equal to zero. अब मैंने क्या किया, पूरी इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई कर दिया तो four m square minus four two ज़ा eight m minus five is equal to zero. तो क्या हो गया, अब मैंने इसके फैक्टर बना लिए तो क्या होगा plus two and minus ten, four m square plus two m minus ten m minus five, इन दोनों में से टू एम कॉमन लिया तो क्या गया टू एम प्लस वन, इसमें से माइनस फाइव कॉमन लिया तो two m plus one, two m minus five, ऐसे हो गया ना, टू एम माइनस फाइव इकट्ठा and two m plus one इकट्ठा। एम की वैल्यू क्या आ गई उधर चला गया five by two and minus one by two, ये एम की वैल्यू आ गई। उसके बाद जब मैंने कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर एम प्लस वन को कंपेयर किया तो मेरी ये वाली टर्म आ गई थी, ये वाली टर्म इधर से आ गई थी ज़ीरो के इक्वल। तो मेरा इधर भी क्या आ गया m square plus m minus m minus one minus five by four, m से m cancel and this minus one minus five by four कैल्शियम लेंगे तो क्या हो जाएगा, minus four minus five upon four, तो क्या हो गया माइनस नाइन बाई फोर, ये वाला आ गया इंटू ए वन। अब देखो ये तो मेरा ज़ीरो के इक्वल हो नहीं सकता, क्यों नहीं हो सकता, अगर ये ज़ीरो के इक्वल हो गया बाई चांस तो क्या आ गया मेरा nine by four and m की वैल्यू क्या आ गई plus minus three by two, लेकिन मेरा एम तो क्या आया हुआ है ये, इसका मतलब ये जो हमारी टर्म है वो तो ज़ीरो के इक्वल हो नहीं सकती, तो ज़ीरो के इक्वल कौन होगा ए वन, तो ए वन की वैल्यू आ गई ज़ीरो। अब मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या है, जो मेरी ये वाली टर्म थी एक्स की पावर एम प्लस are वाली टर्म थी उसको मैं ज़ीरो के साथ कंपेयर कर दूँ, तो मैंने जब ज़ीरो के साथ कंपेयर किया तो मेरी ये वाली टर्म बन गई। एंड मेरा समीशन कहाँ से स्टार्ट था, टू टू इन्फिनिटी, तो मैं साथ में क्या भी लिख दूँगी कि जो मेरी आर की वैल्यू है ना वो greater than equal to two है, क्योंकि समीशन कहाँ से स्टार्ट था, था टू टू इन्फिनिटी, मतलब आर क्या हो सकता है मेरा टू थ्री फोर टू से लेके इन्फिनिटी तक, तो मैंने लिख दिया r greater than equal to two. अब मेरे को क्या करना होता है, जो हमारी ए जो बड़ी टर्म होती है उसको इस साइड एंड बाकी टर्म को उस साइड, तो ए एक तो मेरा ए आर है, एक आर में से कुछ माइनस हो रहा है तो ये छोटा होगा तो इसको उधर लेके चले गई मैं, एंड ए आर वाली टर्म्स को मैंने सारा इकट्ठा कर लिया एंड ए आर इसमें से इसमें से कॉमन ले लिया, तो क्या आ गया m plus r into m plus r minus one minus m plus r minus five by four, and उसको मैं उधर लेके चले गई, ये आ गया माइनस ए आर माइनस। अब क्या करेंगे, ये आ गया था मेरा ये वाली टर्म, अब मैंने क्या किया A R as it is लिख लिया, एम प्लस आर की मल्टीप्लाई एक बार तो इतने के साथ कर दी, वो क्या हो जाएगा एम प्लस आर का स्क्वायर माइनस फिर माइनस वन के साथ कर दी m plus r minus m plus r minus five by four is equal to this, minus m plus r and minus m plus r क्या हो गया minus two m plus r and बाकी सारे टर्म एज it is. उसके बाद मैंने क्या किया, पूरी इक्वेशन को फोर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, तो क्या आ गया ए ए आर तो ऐसे ही है फोर एम प्लस आर का स्क्वायर माइनस फोर टू जा eight m plus r minus five, जब इस यहाँ फोर की मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर से four cancel and minus five and यहाँ क्या आ जाएगा four a r minus two. अब ये आ गया। अब मेरे को क्या करना है, ये वाली जो इस वाली टर्म है उनके कोफिशिएंट्स बनाऊंगी मैं, देखो कैसे, देखो ए आर आ गया, फैक्टर बनाऊंगी मैं इनके, फोर एम प्लस आर का स्क्वायर, देखो माइनस एट है ना, उसका मैंने फैक्टर क्या बनाया plus two and minus ten, तो ये ऐसे बना दिया फैक्टर। उसके बाद क्या होगा, जो ये वाली दोनों टर्म है उसमें से मैंने two m plus r common ले लिया, क्या आ गया two m plus r plus one, and इधर से माइनस माइनस फाइव कॉमन ले लिया, तो क्या आ गया two m plus r plus one. अब देखो एक तो मेरा क्या बन गया two m plus r minus five, एक बन गया two m plus r plus one as is equal to में तो ये मेरा चल ही रहा है। उसके बाद ए आर की वैल्यू क्या आ गई, इसके बारे में अगर मैं ये सारी वाली टर्म ले जाऊँ तो ये मेरा ए आर आ गया है ना। तो एंड साथ में जो मेरी आर की वैल्यू वो क्या चल रही है greater than equal to two, तो आर की वैल्यू मैंने इधर भी लिख दी greater than equal to two. अब मेरा जो ये ए आर था, मैंने आगे भी नेक्स्ट सिमिलर स्टेप लिख रखा है ताकि हम उधर वैल्यूज़ को पुट कर सकें इजीली। तो ए आर आ गया मेरा इधर। अब मैं आर में क्या पुट कर सकती हूँ, two three four five six, मेरी मर्जी कितने भी पुट कर लूँ। तो पुट किया, जब मैंने इसके अंदर टू पुट किया तो ए टू क्या आ गया मेरा, four, two minus two zero, A naught into इसके अंदर मैंने टू पुट किया तो मेरी ये वाली टर्म आ गई। अगर मैं इसके अंदर आर की जगह थ्री पुट करूँ तो ये आ गया, फोर पुट करूँ तो मेरा ये बन गया, फाइव पुट करूँ तो ये बन गया, सिक्स पुट करूँ तो ये बन गया। अब देखो मेरी एम की है ना दो वैल्यूज़ आई थी, एक तो minus one by two and एक फाइव बाई टू। एम की वैल्यू जब मेरी माइनस वन बाई टू है तो देखो अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ इन टू में एम की वैल्यू ये है ना, तो टू एम किसके इक्वल आ गया, माइनस वन के। तो मैं क्या कर सकती हूँ, क्योंकि इसमें हर जगह टू एम है ना, तो इस वजह से मैंने ईजी बनाने के लिए सीधा टू एम की वैल्यू ही बना ली इसको माइनस वन। अब देखो जब मैंने इसके अंदर माइनस वन पुट किया ए टू के अंदर तो मेरा क्या बन गया, four A naught upon two M की जगह minus one and minus one minus one minus two and इधर माइनस वन तो फाइव माइनस वन फोर, तो ये आ गया मेरा, एंड फोर से four cancel, minus A naught upon two. लेकिन अगर मैं अब देखो ए थ्री की जगह माइनस वन पुट कर दूँ, ए थ्री में टू एम की जगह माइनस वन पुट कर दूँ तो मेरा क्या होगा, देखो ए वन तो मेरा ऑलरेडी ज़ीरो आ गया था इधर, है ना, तो वो तो मेरा ज़ीरो आ गया था। अब मैं इधर भी अगर टू एम की जगह माइनस वन पुट कर दूँ तो मेरा नीचे भी ज़ीरो आ गया एंड ज़ीरो बाई ज़ीरो, ये तो मेरी कैसी फॉर्म बन गई, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बन गई। तो मेरा अगर क्वेश्चन इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बन जाता है तो हम क्या करते हैं, क्वेश्चन में लिख देते हैं कि जो ए थ्री है ना उसके अंदर हमने मतलब by chance L hospital rule वगैरह यूज़ कर लिया है और हमारी एक कांस्टेंट टर्म आ गई है, वो हमें निकाल के नहीं दिखानी, बस हम डायरेक्ट लिख देंगे जो हमारा we assume A three be any finite value, मतलब जब हमने ए थ्री को सॉल्व किया होगा तो उसकी कोई फाइनाइट वैल्यू आ गई है एंड हम क्वेश्चन को अब पूरा ए थ्री की फॉर्म में ही निकाल लेंगे, आगे हम उसको सॉल्व नहीं करेंगे, पूरे क्वेश्चन को ए थ्री की फॉर्म में ही रख लेंगे। उसके बाद अगर मैं ए फोर की अंदर माइनस वन पुट करूँ तो मेरा क्या आएगा, four A two minus one put किया मैंने तो मेरा क्या आ गया होगा यहाँ, अगर मैं इसके अंदर माइनस वन पुट करूँ तो थ्री माइनस वन टू, तो इधर टू आ गया, नाइन माइनस वन एट, तो ये आ गया। एंड then मैं ए टू की वैल्यू इसके अंदर पुट कर दूँ जो मेरी ये आई थी, तो ये आ गया मेरा minus A naught by eight. उसके बाद मैं ए फाइव निकालूँ एंड अब मेरे को ए थ्री की वैल्यू इसके अंदर कुछ नहीं पुट करनी क्योंकि मेरी तो वो इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ गई थी। अब हम इसका जो आंसर है वो ए थ्री की फॉर्म में ही रखेंगे। एंड देखो फिर मैंने इसके अंदर माइनस वन पुट किया तो मेरा इधर फोर आ गया and eleven minus one ten आ गया, तो ये वाली टर्म आ गई एंड ए थ्री की फॉर्म में क्वेश्चन रहा। सिमिलरली ए सिक्स की में जब हम इसके अंदर माइनस वन पुट करेंगे एंड तो इधर क्या आ जाएगा, six and twelve, six and twelve, four a four, and a four की वैल्यू मेरी इधर क्या थी, minus a naught by eight, तो मैंने minus a naught by eight put कर दिया एंड ये वैल्यू आ गई। अब मुझे पता है मेरा पॉइंट तो क्या था, रेगुलर सिंगुलर, एंड जब रेगुलर सिंगुलर होता है तो सोल्यूशन क्या होता है, y is equal to x m into a naught plus a one x plus a two x square plus a three x की क्यूब एंड सो ऑन, ये होता है मेरा। अब मैं क्या करूँगी, मैंने पॉइंट क्या पुट किया था, एम की वैल्यू जब मैंने minus one by two put करी है तो मेरे क्या क्या पॉइंट्स आए हैं वो मैं सारी वैल्यूज़ इसके अंदर पुट कर दूँगी। तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, minus one by two, a naught plus a one तो मेरा ज़ीरो था तो ज़ीरो, ए टू की वैल्यू मेरी क्या आई थी, ए टू की वैल्यू आई थी मेरी minus a naught by two, तो वो मैंने पुट कर दी। प्लस ए थ्री के फॉर्म में तो मुझे आंसर ही रखना है क्योंकि ए थ्री की तो इनडिटर्मिनेट फॉर्म आ गई थी, तो ए थ्री में मैंने आंसर रखा plus a four, a four की वैल्यू मेरी इधर आ गई थी minus a naught by eight, तो इधर लिख दी minus a naught by eight. Plus a five की वैल्यू क्या आ गई थी मेरी, ये minus one by ten a plus one by ten a three, and इधर मैंने पुट कर दी। सिमिलरली मैंने ए सिक्स की वैल्यू भी पुट कर दी। एंड then क्या किया, देखो हर टर्म में ए नोट है एंड ए थ्री है, तो जो ए नोट वाली टर्म्स थी उनको इकट्ठा कर लिया एंड ए थ्री वाली टर्म्स को इकट्ठा कर लिया। देखो इसके अंदर भी ए नोट है, इसके अंदर भी ए नोट, तो पहले मैंने क्या किया, एक्स की power minus one by two तो है ही, ए नोट वाली टर्म को इकट्ठा कर लिया, इधर one minus x square by two minus x की four by eight minus x की six by one forty four, ये तो मैंने ए नोट वाली टर्म को इकट्ठा कर लिया। अब मैं क्या करूँगी, जो ए थ्री वाली टर्म्स है उनको इकट्ठा कर लूँगी। देखो एक्स की power minus one by two तो है ही मल्टीप्लाई में, एंड ए थ्री मैंने कॉमन लिया तो इसके साथ में क्या आ गया, एक्स की पावर थ्री इधर आ गया, प्लस एक्स की पावर फाइव अपॉन टेन ये आ गया, क्योंकि इसके अंदर भी ए थ्री था ना इस वजह से। अब देखो क्या हो गया, y is equal to a naught x की power minus one by two and this term as it is. मैंने क्या किया, थ्री एक्स की पावर थ्री भी इसमें से कॉमन ले लिया। अगर मैं एक्स की पावर थ्री और कॉमन ले लूँ तो इधर क्या बन जाएगा मेरा, three minus one by two, three two ज़ा six minus one by two क्या हो गया, फाइव बाई टू। तो एक्स की पावर तो मेरी क्या होगी इधर फाइव बाई टू, और यहाँ क्या बन गया, थ्री कॉमन ले लिया तो वन, एंड इसमें से थ्री कॉमन लिया तो स्क्वायर, तो एक्स की स्क्वायर अपॉन टेन। तो ये मेरी इक्वेशन बन गई ये। अब देखो मैंने है ना इधर मेरे दो वैल्यू आई थी एम की, एक तो मेरी आई थी one by two minus one by two and एक वैल्यू आई थी मेरी फाइव बाई टू। अब माइनस वन बाई टू तो मैंने पुट कर लिया, उसमें मेरी इनडिटर्मिनेंट फॉर्म आ गई, सारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। लेकिन फाइव बाई टू का क्या रोल है, तब मैंने एम की वैल्यू फाइव बाई टू ली ना, तब मैंने इसके अंदर पुट करके देखी जो हमारी इक्वेशन थी इनके अंदर सारी एम की जगह फाइव बाई टू पुट करके देखी तो मेरी जो टर्म्स थी ना वो ये बन गई, ए वन की वैल्यू ए टू की वैल्यू इस टर्म की फॉर्म में बन गई। अब देखो मेरा ये बन गया, अगर मेरा ये बन गया x की power five by two put करने से, तो ये तो ऑलरेडी मेरा इसके अंदर है। देखो x की power five by two one plus x square upon ten, इसका मतलब हमारा ये वाला सोल्यूशन तो ऑलरेडी इसके अंदर है, तो हमें ये वाला करने की तो कोई नीड ही नहीं है। क्या है, which is a multiple of second series series of equation star. जो इक्वेशन स्टार है ना, जो सेकंड सीरीज है इसकी, मतलब सेकंड पार्ट है जो इसका, ये तो उसी का मल्टीपल हो गया एक, तो हमें ये वाला लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो हेंस we reject it. तो हम इस वाले टर्म को रिजेक्ट कर देंगे एंड हमारा यही सोल्यूशन हो जाएगा। क्या था इस क्वेश्चन के अंदर, एक बार और मैं आपको ब्रीफ दे देती हूँ। सबसे पहले हम ये चेक करेंगे कि पॉइंट कौन सा है, वो है हमारा regular singular point. Regular singular point आ गया तो हम क्या करेंगे, y d y by d x d ये सारी वैल्यूज़ लेंगे एंड वैल्यूज़ को पुट कर देंगे इक्वेशन वन के अंदर। पुट करने के बाद देखेंगे अगर कोफिशिएंट्स हैं, हाँ हैं, तो उनके अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, कोफिशिएंट्स के मल्टीप्लाई कर देंगे। फिर हमें पता है हम तो एम प्लस are के फॉर्म में क्वेश्चन बनाना है, तो हम क्या करेंगे, जो भी एक्स्ट्रा टर्म्स होंगी उनको पुट कर देंगे एंड शिफ्टिंग करके वापस इसी के अंदर पुट कर देंगे एंड हमारी कुछ इक्वेशन इस टाइप की बन जाएगी। उसके बाद क्या होता है, जो हमारा सबसे बड़ा समेशन है उसके इक्वल हमें इक्वेशन बनानी होती है, तो उनके अंदर जैसे इसके अंदर टू था तो इसके अंदर मैंने ज़ीरो वन पुट किया, इसके अंदर भी, इसके अंदर भी, तो जो टर्म्स आ गई उसके बाद हम कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे। कोफिशिएंट्स को कंपेयर करने के बाद हमारी एम की वैल्यूज़ आ जाएंगी कुछ, एंड सिमिलर हम यहाँ भी कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे तो हमारा कुछ ये बन जाएगा। उसके बाद हम इसके अंदर क्या पुट कर सकते हैं, टू थ्री फोर फाइव कितना भी पुट कर सकते हैं। तो मैंने वैल्यूज़ को पुट किया, मेरी इक्वेशन आ गई ये। अब मुझे पता है एम की वैल्यू मेरी माइनस वन बाई टू थी, एक फाइव बाई टू थी, तो मैंने फाइव बाई टू पुट किया तो मेरा ये आ गया, एंड जब मैंने वन बाई टू पुट किया तो ये वाली टर्म तो मेरी सही आ गई, लेकिन जब मैंने इसके अंदर पुट किया तो मेरी ज़ीरो बाई ज़ीरो फॉर्म बन गई, एंड वो क्या होती है हमारी इनडिटर्मिनेट फॉर्म। अगर मेरी इनडिटर्मिनेट फॉर्म बन गई तो मैं सीधा बोल दूँगी कि जो मेरी ए थ्री की वैल्यू है ना वो कोई फाइनाइट वैल्यू आ गई है, एंड फाइनाइट वैल्यू आ गई है, एंड मैं अब इस पूरे क्वेश्चन को है ना ए थ्री की फॉर्म में ही बना दूँगी एंड उसी के अंदर सोल्व कर दूँगी, ताकि मुझे वो वैल्यू निकालनी ही ना पड़े। मैंने पूरा क्वेश्चन ए थ्री के फॉर्म में ही सोल्व करना सही समझा, तो मैंने ए थ्री ले लिया इधर एंड ए फाइव भी ए थ्री की फॉर्म में आ जाएगा सिमिलर। फिर मैं क्या करूँगी, इसके अंदर वो वैसे सारी वैल्यूज़ को पुट कर दूँगी एंड मेरा आंसर आ जाएगा। सिमिलर देखो इसके अंदर ए नोट आ गया था एंड ए थ्री की टर्म्स आ गई थी, तो ए नोट कॉमन ले लिया था, ये वाली टर्म आ गई थी एंड ए थ्री कॉमन लिया था, ये वाली टर्म आ गई थी। जब मैंने एम की जगह फाइव बाई टू पुट किया ना तो मेरा क्या हुआ कि इसमें से जो मेरा सोल्यूशन आया था ना उसका एक मल्टीपल ही बन गया, तो मतलब मुझे ये लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, इसको मैं रिजेक्ट कर सकती हूँ क्योंकि मेरा ये सोल्यूशन तो ऑलरेडी इसके अंदर है। तो ये मेरा क्या हो गया solution. This is our required answer. Thank you guys for watching my video. Please do like, share and subscribe to my channel. Thank you so much. अगर आपको कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलें, मैं आपके डाउट्स को बिल्कुल क्लियर करने की कोशिश करूँगी। Thank you.